हेलो एवरीवन, हमारे चैनल SJ hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी। तो चलो उसके लिए करते हैं तैयारी। और ये हमने चना दाल है, ये भिगो दी थी। इंस्टेंट बनाने का था ना कि तुरंत ही बच्चों ने कहा कि ये बनाओ, तो मैंने कहा चलो भाई, एक रेसिपी की फरमाइश उन्होंने कर दी और हमने कहा भाई कर लेते हैं। तो अभी आधे घंटे मैंने चना दाल भिगोई है और ठंड है तो ठंड में इतनी जल्दी चाहे गुनगुना पानी हो कुछ भी हो इतनी जल्दी नहीं फूलती है, फिर भी थोड़ी देर के लिए मैंने इसको भिगो दिया था। तो थोड़ा सा हो गई है, लेकिन इसको अभी छौंकने के बजाय इसको छौंका नहीं लगाएंगे, इसको अभी कुकर में ही थोड़ा सा नरम करेंगे। एक दो सीटी में नरम हो जाएगी दाल, फिर हमारी तैयार हो जाएगी। तो आज हम जैसे शलगम की और चना दाल की रेसिपी बना रहे हैं। वेज कबाब तो आप बहुत तरह के खाए होंगे और चना दाल वेज कबाब तो बहुत तरह के भाई बनते हैं, तो लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं शलगम के वेज कबाब, तो शलगम और चना दाल के। तो इसके लिए कर किया है तैयारी। तो चना दाल मैंने कुकर में डाल दिया है धुल के और अभी छील लेते हैं शलगम। और इसके तो कबाब भाई बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो जैसे सभी कबाब हैं सभी टेस्टी बनते हैं अच्छे, हर एक की अपनी अपनी टेस्ट होता है, हर रेसिपी का अपना अलग ही टेस्ट होता है ना। तो वही चीज़ है कि शलगम में भी अलग होता है। तो आज बेटे ने कर दी फरमाइश, हमने कहा चलो भाई आज शलगम के कबाब बना के खिलाते हैं। तो शलगम भी मैंने धो, इनको छील लिया है और धो लिया है। अभी इनको काट करके इसमें डालेंगे। तो चार का शलगम है ना, छोटे बड़े हैं, तो मैंने डाल दिया है यही। और फिर एक साइज़ के तो होते भी नहीं हैं। तो अभी चलो इनको काट करके डाल देते हैं। शलगम तो बहुत जल्दी गल जाता है और चना दाल भी गल जाती है, तो अभी इनको काट करके डाल देते हैं। चना ये शलगम हमारे कट गए हैं और अभी अभी डालेंगे इसमें जो थोड़े से और मसाले। तो ये है सौंफ और लौंग, लौंग है आठ दस लौंग है, धनिया है, खड़ी धनिया है, काली मिर्च है, जीरा, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, दालचीनी, जावित्री टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और छोटी इलायची। तो मसाले थोड़ा सा क्वांटिटी हमारी ज़्यादा होती है क्योंकि फ्लेवर चाहिए ना, तो उसके लिए थोड़ा सा, और जब एकदम चटपटा सा भी चाहिए। तो अभी हम नमक डाल देते हैं इसमें और डाल देंगे वही सारे मसाले, ये जो खड़े मसाले हैं ना, तो इनको डाल देंगे, जिसमें बाद में ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं होगी। और इनसे ना कबाब का फ्लेवर जो है ना बहुत ज़्यादा अच्छा आता है।
होटल में तो खाते हैं, बाहर ढाबे में भी खाते हैं तरह तरह के कबाब खाते हैं। तो अभी थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है और अभी डालेंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी क्योंकि हल्दी से थोड़ा सा होता है ना कलर अच्छा आ जाता है। और जब कलर बढ़िया लगता है तो देखने में कहते हैं ना आँखों को जो चीज़ अच्छी लगती है वो खाने में भी अच्छी लगती है। अगर कोई चीज़ मुझे टेस्ट अच्छा होगा लेकिन आँखों को जो चीज़ नहीं अच्छी लगती तो फिर पता नहीं चलता है कि खाने से पहले सोचना पड़ता है कि कैसा होगा। तो चलो भी अभी कुकर मैंने चढ़ा दिया है और इसको दो तीन सीटी आने देते हैं। दो तीन सीटी आने के बाद फिर देखते हैं कि हमारी दाल गल गई है। तो पानी क्योंकि बहुत थोड़ा सा रखा था, नहीं तो ज़्यादा गीला हो जाता और फिर वो फिर अच्छा नहीं बनता। तो इसलिए अभी देख लेते तो दाल भी गल गई है और शलगम भी हमारा गल गया है और मसालों की खुशबू तो एकदम बहुत अच्छी आ रही है। तो पूरे किचन में मसालों की खुशबू फैल जाती है। तो दाल हमारी गल गई है। तो इसको अभी हम रख, रखेंगे साइड में क्योंकि ठंडा है, ठंडा करके ही इसको हम पीसेंगे। और शलगम भी गल गया है अच्छे से। और इसके साथ में फिर इसको रख देते हैं साइड में और करते हैं कुछ और तैयारी, क्योंकि भाई बनाना है ना वेज कबाब और पराठे, तो बिना पराठे के तो मज़ा नहीं आएगा। तो अभी हमने लिया है नॉर्मल वही गेहूँ का आटा। तो ये क्योंकि घर का बना हुआ गेहूँ का आटा है तो भाई इसको छानना भी पड़ेगा। तो और साथ में डाल देते हैं थोड़ा सा मैदा, जिससे ये होगा ना कि जो पराठे हमारे बनेंगे वो बाहर जैसे ना ढाबे वगैरह पे बनते हैं वैसे ही बनेंगे। और नमक हमने डाल दिया है, अजवाइन वगैरह इसमें हम कुछ भी नहीं डालेंगे, बस नमक डाल के इसको और गूंदेंगे, एकदम नरम नरम गूंदेंगे आटा। और अभी मैदा और नमक आटे को, गेहूं का आटा मिक्स कर लिया है। तो मैदे का भी बना सकते हैं, खाली गेहूं के आटे का भी बना सकते हैं, खाली मैदे का भी बना सकते हैं। लेकिन जो हमें जो चाहिए ना, बाहर वाली चीज़ मुझे चाहिए घर में बनाना, तो वो तो तभी आ पाएगी जब दोनों चीज़ हम मिक्स करेंगे या फिर मैदा का बनाएंगे। और मैदा पेट के लिए तो थोड़ा सा अच्छा नहीं रहता, नुकसान भी करता है, इसलिए आटा भी ज़रूरी है। तो आटा हमारा गूंद गया है, एकदम मुलायम सा आटा गूंद गया है। और इसको भी अब साइड में रखते हैं, फिर और करते हैं थोड़ी सी तैयारी। तो जब तक हमारा आटा सेट हो जाएगा और फिर अभी हम करते हैं चटनी की तैयारी। तो कबाब जो है ना, बिना चटनी के तो मज़ा नहीं आएगा भाई, तो उसके लिए चटनी चाहिए खट्टी खट्टी सी। तो धनिया पत्ती हमने ले लिया है, लहसुन भी ले लिया है और मिर्च डालेंगे, ये चार मिर्च डाल देंगे, जिसमें अच्छा सा एक तीखा तीखा सा चटनी हमारी तैयार हो जाए। तो ये भी डाल देंगे और थोड़ी सी डाल देंगे, एक टुकड़ा अदरक का डालेंगे।
और ये हमने लिया है इमली। तो इमली का बल्ब जो है ना, पल्प निकाल सकते थे ना, गूदा इसका निकाल सकते थे, लेकिन मैंने बीज हटा के और भिगोया नहीं था। तो इसको अभी अदरक के साथ मैं इसको भी डाल दिया है। तो इमली डाल दिया, नमक भी डाल दिया और थोड़ा डाल देंगे जीरा और बस पानी डाल के बढ़िया सी चटपटी वाली चटनी तैयार हो जाएगी, खट्टी खट्टी सी चटपटी सी चटनी। और इमली की अलग भी चटनी बना सकते थे, लेकिन हमने सोचा चलो एक में ही बना देते हैं, हरी धनिया और इमली की चटनी। तो बहुत ही बढ़िया सी बन जाती है चटपटी सी। तो हमारी चटनी भी पीस ली हमने। बनाने में तो टाइम नहीं लगता है, लेकिन है ना कि तैयारी में थोड़ा सा तो समय लगता है। और जब इंस्टेंट बनाना हो तुरंत ही तो फिर उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो हमारा ये भी चना दाल और शलगम भी ठंडा हो गया था, अब इसको जार में डाल के पीस लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पीसेंगे और इसमें पानी नहीं डालेंगे और देखते हैं अगर पिस जाता है तो पानी नहीं डालेंगे। तो बिना पानी के भी अच्छा पिस गया था, क्योंकि उसमें पानी मॉइस्चर वैसे भी बहुत ज़्यादा होता है शलगम में, तो पिस गया था। तो अभी इसको निकाल लेते इसी तरह से सारा जो है ना सारी दाल पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स आज हमारे वेज कबाब, शलगम वाले वेज कबाब है ना, तो पसंद आए तो ज़रूर बताना। और अभी हमारी दाल पिस गई थी, अभी हमने इसमें थोड़े थोड़े से मसाले और डाल देंगे। हल्दी डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और फिर नमक देखना कि नमक थोड़ा सा मुझे कम लगा तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं। तो अभी इसको जो है ना ये दाल का बैटर है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें प्याज लहसुन वगैरह मैंने कुछ भी नहीं डाला है, प्याज लहसुन धनिया कुछ भी नहीं डाला है, ऐसे ही बनाएंगे। हाँ अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, तो ये कोई ऐसा नहीं है। तो अभी इसको हम जो है ना सरसों के तेल में ही सेकेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ सरसों का तेल ही ज़्यादा थोड़ा सा यूज़ होता है और रिफाइंड नहीं यूज़ होता, बहुत कम ऐसे कभी कभी रिफाइंड यूज़ होता है, नहीं बच्चों को ज़्यादा रिफाइंड पसंद नहीं आता। तो अभी कबाब हमने इस तरह से गोल गोल करके डाल दिए हैं तवे पे, तवा भी गर्म हो गया था बढ़िया सा, और इनको पलट उलट पुलट के अच्छे से सेक लेते हैं। तो ये हमारे देखो कबाब ना शलगम चने दाल के कबाब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। फ्रेंड्स एक बार इनको ट्राई ज़रूर करना और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक करना। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और इस तरह की ये वाले कबाब एक बार ट्राई ज़रूर करना, वेज कबाब, और पराठे के साथ भी खा सकते हो और ऐसे बिना पराठे के भी चटनी के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मेरे यहाँ बनते बनते भी ख़त्म होने लगते हैं, उधर मैं सेकती जाती हूँ उधर ख़त्म होने लगते हैं बच्चों को, क्योंकि बेहद ही ज़्यादा पसंद है। तो इसी तरह से हम सारे कबाब सेंक लेंगे।
तो पहले अभी कबाब हमारे ये देखो सिक्के हो गए हैं तैयार और एक प्लेट मैंने लगा दी है बच्चों को खाने के लिए, बाकी और सेंक लेंगे तो फिर ये खाए जाएंगे पराठों के साथ में। तो इसी तरह से ज़्यादा ज़्यादा डाल के जल्दी से फटाफट सारे हम सेक लिए हैं कबाब और उसके बाद अभी पराठे सेकते हैं। तो पराठे ना एकदम चपाती वाले हो रहे हैं, पतले पतले से बेले हैं, तो ये भी सेंक लेते हैं। तो ये था ना कि कुछ लोग जो है ना सरसों के तेल में पराठे खाने वाले थे, कुछ लोग घी वाले पराठे खाने वाले थे। तो इस तरह से हमारे दो तरह के पराठे मैंने बनाए। तो अभी तो हम सरसों के तेल वाले सेक लेते हैं। तो सभी लोगों के पसंद के होने चाहिए ना, कोई चीज़ हो तो सभी लोगों की पसंद की बननी चाहिए, तो वो ज़्यादा अच्छी लगती है और सब लोगों को अच्छी भी लगती है। तो चलो हमारे पराठे भी देखो रेडी हो रहे हैं। सब पराठे इसी तरह से चपाती जैसे बहुत पतले पतले से सेक लेंगे, एकदम होटल ढाबे वाले, बिल्कुल ढाबे वाले पराठे हमारे बन के हो गए हैं तैयार। और सबको हम खाना लगा के देखते भी जा रहे थे, क्योंकि भाई गरम गरम है और ठंडक का मौसम है, तो ठंडक में तो गरम गरम खाना ही अच्छा लगता है। तो बनाते भी जा रहे थे और सब लोग खाते भी जा रहे थे। तो एक एक पराठा गरम गरम सा वेज कबाब पराठा, मज़ा आ गया सबको खा के, सब लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए। इस तरह से जब बनते हैं ना तो बनाने में भी अच्छा लगता है और खाने वालों का तो फिर मज़ा ही आ जाता है। और जब पूरा परिवार बैठ के खाता है एक साथ तो फिर मज़ा आ जाता है और भी अच्छा लगता है। तो इस तरह से हमने सारे पराठे सेक लिए थे। और अब लास्ट में है कि लास्ट पराठा, और अभी बस इसको भी सेक लेते हैं और गैस कर देते हैं ऑफ। हो गया हमारा खाना आज का बन के तैयार। शलगम के वेज कबाब, शलगम चना दाल के वेज कबाब पराठा ढाबे वालों को भी मात कर दिए। आज बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे, इतने अच्छे तो बाहर के भी नहीं होते। तो मैंने भी लास्ट में लगा ली थी अपनी प्लेट। तो चलो फ्रेंड्स हम भी खाते हैं, आप लोग भी एंजॉय करो और एक बार बना के बताना ज़रूर कैसे बने।